नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय मित्रों साथियों, जब आप अपने जीवन में उस शांति को पालोगे ना, उन श्वासों का भेद पालोगे ना, तब हमारा जीवन सुखों से परिपूर्ण हो जाएगा। जब हमारे जीवन रूपी खेत में ज्ञान के बीज से उत्पन्न सुख रूपी पौधे लहलाएंगे ना, तभी वो परम शांति आएगी। ज्ञान और ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। गुरु महाराज जी ज्ञान का बीज डालते हैं, अद्भुत शांति का स्रोत है ज्ञान का बीज। श्वासों का भेद जानिए उसको, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 7 अप्रैल 2022 के राशिफल और पंचांग। उससे पहले संपूर्ण राष्ट्र को छठे नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं। आज नवरात्रों का छठा दिन है, मां कात्यायनी का दिन है। मां कात्यायनी की आराधना करने से सुख समृद्धि वैभव की प्राप्ति होती। माई आपका कल्याण करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। माई के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। बात करते पंचांग की। चैत्र शुक्ल पक्ष की षष्ठी, विक्रम संवत दो हजार उनासी, चैत्र मास की 25 प्रवेश सक्षम उन्नीस सौ चौवालीस चैत्र 17, तद अनुसार गुरुवार 7 अप्रैल 2022। सूर्यकालीन तिथि षष्ठी, तिथि का समाप्ति काल शाम आठ बजकर बत्तीस मिनट, अगली तिथि सप्तमी रहेगी। सूर्यकालीन योग सौभाग्य योग है और योग का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर बत्तीस मिनट, अगला योग शोभन होगा। सूर्यकालीन करण कौलव करण है, करण का समाप्ति काल सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट, अगला करण तैतिल होगा। सूर्यकालीन जो नक्षत्र है वो मृगशिरा नक्षत्र है और मृगशिरा नक्षत्र का स्वामी मंगल है। नक्षत्र का समाप्ति काल रात्रि दस बजकर बयालीस मिनट है, अगला नक्षत्र आद्रा होगा। नक्षत्र स्वामी राहु है। चंद्रमा वृषभ राशि में है। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन, मीन लगन, लगन में सूर्य देव और बुध देव, चंद्रदेव, राहु देव वृषभ राशि, मंगल देव, शनिदेव मकर राशि, बृहस्पति देव और शुक्रदेव कुंभ राशि और केतु देव वृश्चिक राशि। यह है आज के ग्रह योगायोग और इसी के आधार पर मैंने 7 अप्रैल 2022 का राशिफल लिखा है। मित्रों साथियों, आज का अभिजीत मुहूर्त प्रातः ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट, अवधि है इक्यावन मिनट और ये इक्यावन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। नमो नारायण। आज का लाभ का चौगड़िया है दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से लेकर एक बजकर अट्ठावन मिनट। अमृत का चौगड़िया है एक बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट। शुभ का चौकड़िया शाम पांच बजकर आठ मिनट से लेकर शाम छह बजकर बयालीस मिनट। आज का जो राहु काल है दोपहर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक राहु काल में शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी मर्जी आपकी है। दक्षिण दिशा की यात्रा कारोबार के दृष्टिकोण से अच्छी मानी गई। आज के दिन साबुत धनिया चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। है आज आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो daati maharaj की ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 7 अप्रैल आपका जन्मदिन, आपका मूलांक 7 हुआ और आपके जीवन में अंक 7 का कहीं ना कहीं प्रभाव रहेगा। मूलांक 7 का स्वामी ग्रह केतु है और मूलांक 7 पर केतु का प्रभाव होने की वजह से आप स्वतंत्र विचारधारा के व्यक्ति है। आपका व्यक्तित्व सामान्य लोगों से अलग होगा, दिल के साफ है और बोलते समय इस बात का आप परवाह नहीं करते हैं कि सामने वाला व्यक्ति इसके बारे में क्या सोचेगा। आप बेबाक शैली होने के कारण बहुत से लोग आपसे नाराज भी रहते हैं, लेकिन आपका हंसमुख स्वभाव है, अपना आपकी कल्पना शक्ति बहुत अधिक है, आप बुद्धिमान है, निडर है, आत्मविश्वास से भरपूर हैं। आप आप समाज में प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं, दूसरों की मदद करना हमेशा आपका स्वभाव रहा है। आर्थिक स्थिति के दृष्टिकोण से आप अच्छे माने जाते हैं, आपकी आर्थिक स्थिति काफी अच्छी रहेगी। आपके मित्र उच्च कोटि के व्यक्ति होंगे जिनका लाभ आपको आर्थिक स्थिति में बेहतर बनाने में सब मिलेगा। आपको फिजूल खर्ची बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन दान पुण्य करना आपको अच्छा लगता है। ये थे आपके बारे में कुछ विचार। gurumantra with daati maharaj में एक वीडियो है आज का उपाय, उस पर जरूर जाएगा, उसमें अद्भुत उपाय आपके लिए है, आज के लिए न मना रहे। अब मैं ज्योतिषी सूत्रों की बात करूंगा। प्रिय मित्रों, और यदि जन्मांक के पुरुषार्थ भाव में, पराक्रम भाव में, तीसरे भाव में कोई शुभ ग्रह विराजमान हो और सुख भाव का स्वामी, चौथे भाव का स्वामी बली अवस्था में केंद्र या त्रिकोण में बैठा हो, ऐसा जातक अपना मकान अवश्य बनाता है, उसके पास अपना मकान होता है। यदि जन्मांग में बारहवें भाव का स्वामी बारहवें भाव में बैठा हुआ है और या फिर बारहवें भाव का स्वामी बली अवस्था में नवांश कुंडली और जन्म कुंडली में दोनों एक ही राशि में बैठा हो, ऐसा जातक समाज में लोगों का भला करने वाला होता है, लोगों को सहयोग करने वाला, लोगों को आगे ले जाने वाला होता है और ऐसे व्यक्ति की मनो आवश्यकताओं की पूर्ति ईश्वर जरूर करता है। परंतु यदि नवांश कुंडली में शुक्र और मंगल की युति हो तो ऐसे जातकों को जीवन में एक बार अपयश का सामना अवश्य करना पड़ता है। ऐसा मैंने देखा, जरा आप भी देख लेना। नमनान बात करते हैं आज के राशिफल की। आज का रा, राशिफल चंद्र राशि नाम राशि पर आधारित है और ये राशि पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए भी। सबसे पहले मेष राशि, मेष राशि वालों के लिए चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि दूसरे भाव में मृगशिरा नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण कारोबार की दृष्टिकोण से, व्यापार की दृष्टि, कामकाज की दृष्टिकोण से सफलता और लाभ का संकेत तो दे रहा है, लेकिन जो मन की अवस्था है वो असमंजसपूर्ण रहेगी। यदि मन पे काबू पा ले और काम में मन लगा ले तो सफलता में चार चांद लगे। मन के प्रति सचेत रहना आज मेष राशि वालों के लिए बहुत जरूरी, अकारण क्रोध नहीं करें, जल्दबाजी में लेन देन के मामले में निर्णय नहीं लें। आप चाहते कि सफलता मिले, कारोबार में सफलता मिले, धन की प्राप्ति हो, चारों ओर का वातावरण खुशियों से भरा रहे, तो वाणी में थोड़ी सी मिठास लेके आ जाइएगा और वाणी की अनुकूलता से सहकर्मी और सहयोगियों का सहयोग मिलेगा और लाभ भी प्राप्त होगा और आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। फिर भी स्वास्थ्य कुछ नरम रह सकता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। यदि आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, तो परीक्षा और प्रतियोगिता में आपको सफलता हासिल मिलेगी। लेकिन बहुत ज़रूरी है सोशल मीडिया, फेसबुक फेसबुक और इंस्टाग्राम में या व्हाट्सएप पर कुछ तनाव आपको मिल सकता है, इससे बच के रहिएगा। क्या करें? वाणी और व्यवहार को अनुकूल बनाएं। क्या ना करें? स्वजनों की समस्या को अनदेखा ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत रहे। मेष राशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार साबुत मसूर, साबुत मसूर गरीब निर्धन सफाई कर्मचारी महिला को दान में देना अति शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं वृषभ राशि की। लगन भाव में चंद्रमा है और लगन भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना ग्रह गोचर शुभ और लाभ का संकेत दे रही है। आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, मनोबल अच्छा रहेगा, आत्मबल में वृद्धि होगी। त्वरित निर्णय और सोच समझ कर लिए गए निर्णयों की वजह से आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा और कामकाज और कारोबार और जॉब में मनोनुकूल सफलता मिलेगी। आज आपका प्रमोशन हो सकता है, उन्नति के अवसर मिल सकते हैं, नई जिम्मेवारी मिल सकती है, धन लाभ अच्छा होगा, मान सम्मान अच्छा होगा। पिता तुल्य किसी व्यक्ति के सहयोग से खुशियां मिलेगी और परिवार का सुख बढ़ेगा। आप विद्यार्थी और युवा हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी सफलता के साथ साथ इंजीनियरिंग, बीकॉम, एलएलबी के क्षेत्र में अध्ययनरत विद्यार्थियों को कुछ अच्छे अवसर मिलेंगे और युवाओं को धन संबंधी शुभ समाचारों की प्राप्ति भी होगी। क्या करें? सरकारी कार्य में, सरकारी क्षेत्र में कार्य सफलता के लिए प्रयास करिएगा। क्या ना करें? अत्यधिक आवेश में आकर कोई निर्णय नहीं लें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार धुली हुई अरहर, अरहर की दाल किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं मिथुन राशि की। बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। सितारों की चाल प्रतिकूलता का संकेत दे रही। स्वास्थ्य में गिरावट संभव है, दुर्घटना की संभावना है। नए व्यवसाय में धन का निवेश नुकसान दे सकता है। विवादित सौदों में पूंजी निवेश करना कानूनी समस्याओं का संकेत दे रहा है, बचना चाहिए और कानूनी झंझट से आज आपको दूर रहना चाहिए। शत्रु हानि पहुंचाने का प्रयास करेगा, यात्रा में कष्ट है और जीवन साथी या पारिवारिक सदस्य का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। चिकित्सा पे खर्चा नजर आ रहा है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का दिन थोड़ी सी सतर्कता बरतने का संकेत दे रहा है। क्या करें? सतर्क रहें अपने विचारों के प्रति, अपने स्वास्थ्य के प्रति। क्या ना करें? आवास आदि का परिवर्तन नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में पैंतालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज मिथुन राशि वालों, छिलके वाली मूंग की दाल, छिलका मूंग किसी गरीब निर्धन महिला को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। बात करते हैं कर्क राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर शुभ, सितारों का शुभ संकेत। धन संबंधी मामले सुलझेंगे, समस्याओं का समाधान मिलेगा। माता पिता और परिजनों के सहयोग से प्रसन्नता प्राप्त होगी। और आज प्रतियोगिता है किसी तरह की, कोई कंपटीशन है किसी तरह का, तो आपको सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे।
आप विद्यार्थी हैं और आप होटल मैनेजमेंट, ह्यूमन रिसोर्सेज संबंधी विषय में अध्ययन कर रहे हैं, बहुत कुछ अच्छा करने का मौका मिलेगा। उच्च शिक्षा हासिल कर रहे विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अपनी क्षमता दिखाने का बहुत अच्छा है और अच्छा अवसर भी मिलेगा। क्या करें? स्थान परिवर्तन के लिए समय थोड़ा सा धैर्य और संयम का संकेत दे रहा है कि भाई थोड़ा सा धैर्य और संयम से ही स्थान परिवर्तन करें, अन्यथा नुकसान हो सकता है। क्या नहीं करें? व्यर्थ में विवाद नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, आज प्रातःकाल श्रद्धानुसार चावल का दान किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को करेंगे तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव उनतीस अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। तीस साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में तीस अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। और बात करते हैं सिंह राशि की। दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। समय शुभ, ग्रह गोचर की अनुकूलता से शुभ कार्य की योजना बनेगी, सुफल प्रदान प्राप्त होंगे, व्यवसाय और कामकाज में सफलता मिलेगी, सभी प्रकार की कामकाज, कारोबारी और व्यवसाय बाधाएं दूर होगी और रोग और ऋण से छुटकारा मिलेगा। कारोबारी योजनाएं सफल होगी, धन संपत्ति के लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे और सुख के साधन बढ़ेंगे। विद्यार्थियों के लिए कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष का फल मीठा होगा। युवाओं की मनोकामना पूरी होगी, कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता और धन लाभ और मान सम्मान बढ़ेगा। क्या करें? नवीन कार्य आरंभ करना चाहते हैं जरूर करिए, लेकिन परिवार को अपने साथ रखें। क्या ना करें? व्यर्थ की भागदौड़ और परिश्रम से घबराए नहीं। परिश्रम और व्यर्थ से आज नहीं घबराना, उसका लाभ अच्छा मिलेगा। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज सिंह राशि वालों श्रद्धानुसार गरीब सुहागन महिला को गेहूं का दान जो देंगे तो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। नवम भाव में चंद्रमा, नवम भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि आज आपकी जो सूझबूझ है, आपकी जो समझदारी है, आपका काम करने का तरीका, आपकी जो निर्णय क्षमता है और लोगों को आप साथ लेके चलेंगे और जो चल रहे हैं, इससे आपको कैरियर, कारोबार, नौकरी और व्यवसाय और समाज में अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, लाभ के और सफलता प्राप्त जरूर होगी। धन की प्राप्ति के अच्छे अवसर, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी के अच्छे अवसर मिलेंगे। आप राजनेता हैं, प्रशासनिक अफसर हैं, नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती, संत सानिध्य का सुअवसर आपको प्राप्त होगा। लेकिन आज अतिथि सत्कार का मौका आपको मिलेगा, उसमें आप व्यस्त ज्यादा रहे। थोड़ा सा गृहस्थ जीवन की चीजों पर खर्चा बढ़ सकता है।
दैनिक दिनचर्या सुव्यवस्थित रखना बहुत जरूरी, लेकिन बुजुर्गों का सहयोग आपको खुशी देगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन प्रयासों के अनुकूल सफलता का है। परिवार का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। मेहनत के अनुरूप शिक्षा और कैरियर में सफलता मिलेगी और थोड़ा सा अपनी जिम्मेदारी के बारे में सचेत रहे, सब आपके लिए ठीक रहे। क्या करें, नए व्यवसायिक सौदा लाभकारी हो सकता है यदि आपने कानूनी मसलों पर ज्यादा ध्यान दिया। क्या ना करें, ऋण आदि का लेन देन ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत देना है। कन्या राशि, साबुत मूंग विधवा स्त्री को दान में देना बहुत लाभकारी रहेगा, श्रद्धा अनुसार नमन। और बात करते हैं तुला राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा, अष्टम भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। सितारों की चाल प्रतिकूलता का संकेत दे रही, दुर्घटनाएं हो सकती, दुर्घटनाएं पैसों संबंधी भी है, वाहन से भी हो सकती या दिल की भी हो सकती। दुर्घटनाओं से सावधान रहने के लिए आज आपको प्रयास करना होगा। वाणी पर संयम रखें, वाहन सावधानी चलाए, रिश्तों में पवित्रता रखे और कानूनी मसलों में लापरवाही नहीं बरते। आज अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा। कार्यक्षेत्र में बाधा है, धन का अपव्यय है, यात्रा में कष्ट है, पारिवारिक से पारिवारिक कलह है और स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। कहते daati maharaj डरा रहे हो? नहीं भाई, बता रहा हूं कि प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। विद्यार्थियों के लिए लापरवाही, असावधानी दुख का कारण बन सकती है, सावधानी अपेक्षित है। मित्रों पर अंधा विश्वास नहीं करें, मित्र मंडली धोखा दे सकती। क्या करें, कार्य संबंधी गोपनीयता बना के रखें। क्या ना करें, जीवन साथी से मतभेद ना करें। आज का शुभ अंक नौ, शुभ रंग आसमानी, भाग्य आपके पक्ष में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रही। तुला राशि वालों, पके हुए चावल का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। अपने हाथ से खिलाना चावल पकाकर, थोड़ा शक्कर बुरा जरूर डाल देना मनन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि की। सप्तम भाव में चंद्रमा और सप्तम भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण करा। समय शुभ है, अनुकूल है, लाभदायक है। सुखद भविष्य के सपने साकार होंगे, धन वृद्धि के अवसर प्राप्त होंगे, कारोबार में लाभ प्राप्ति के उचित अवसर मिलेंगे। कार्यस्थल पर आपका मान सम्मान बढ़ेगा, कार्य क्षमता में वृद्धि होगी और कार्यस्थल पर बॉस और कर्मचारियों का पूर्ण सहयोग भी प्राप्त होगा। आज आजीविका की क्षेत्र में बढ़ोतरी होगी। स्थान परिवर्तन आपके लिए शुभ होगा और मान सम्मान बढ़ेगा। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से शिक्षा के क्षेत्र में संपूर्ण परेशानियों का निवारण नजर आ रहा है। युवाओं के लिए कैरियर के मसले हल होंगे। क्या करें, कानून के दायरे में रह के कार्य करें। क्या ना करें, अनावश्यक लोगों से कारोबारी संबंध नहीं बनाए। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। वृश्चिक राशि वालों, श्रद्धानुसार साबुत मसूर किसी विधवा स्त्री को दान में देना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव उनतीस अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। तीस साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। और बात करते हैं धनुराशि को, छठे भाव में चंद्रमा और छठे भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण करा। समय शुभ और अनुकूल है, आर्थिक समृद्धि का अवसर प्राप्त होंगे। कार्य के लिए समझौता यदि किया आपने, सफलता में चार चांद लगे। कार्यों में समझौतावादी नीति आपको सफलता ज्यादा दिलाएगी। घर में आनंद और प्रेम का उत्साह का माहौल रहेगा। पारिवारिक सामंजस्य से अच्छा, धन संबंधी मसले होंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। उन्हें अभिभावकों और शिक्षकों का सहयोग मिलेगा। नक्षत्र गणना युवाओं के लिए शुभ समाचारों का संकेत दे रही है। क्या करें? प्रतिद्वंदी की भी आज प्रशंसा आपको, शत्रु की भी आज प्रशंसा करनी है। क्या ना करें? अनावश्यक रूप से बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता नहीं करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। धनराशि वालों श्रद्धानुसार साबुत हल्दी का दान गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को देंगे तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि की। पंचम भाव में चंद्रमा, पंचम भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में संचरण कर रहा है। जिस तरह के घर योगा योग है, कामकाज को लेकर, नौकरी को लेकर, व्यवसाय को लेकर, नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि जो उलझन थी, जो घुटन थी, जो परेशानी थी, उसमें कमी आई। बाधा और परेशानी से राहत मिलने के से आप अपने आप को हल्का महसूस करेंगे। आपकी आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। धन की प्राप्ति के साथ साथ मान सम्मान और यश भी बढ़ेगा। सामाजिक सहयोग बना रहेगा। कार्य सफलता के लिए विशेष परिश्रम का पूर्ण लाभ आपको प्राप्त होगा। पारिवारिक अनुकूलता को बनाए रखना बहुत जरूरी है। परिवार को साथ रखना होगा। विद्यार्थी और युवाओं के लिए भाग्य अनुकूल होने से परीक्षा और प्रतियोगिता में अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे और युवाओं को जॉब संबंधी मसले में पूर्ण सफलता हासिल होगी। क्या करें? अच्छी सफलता के लिए खुला दिमाग रखना चाहिए। सोच समझ कर निर्णय लेंगे तो आज बहुत अच्छा रहेगा। क्या ना करें? अपने परिजनों को इग्नोर नहीं करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग ग्रे, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। मकर राशि वालों, आज साबुत उड़द श्रद्धानुसार गाय को अपने हाथ से खिलाई या किसी विधवा स्त्री को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि की। चौथे भाव में चंद्रमा, चौथे भाव में चंद्रमा मृगशिरा नक्षत्र में नक्षत्र करना इस बात का संकेत दे रही कि भाई कलह की संभावना है, कष्ट की संभावना है, हानि की संभावना है, परेशानी का संकेत नजर आए। डरा नहीं रहा हूं, चौथे भाव में चंद्रमा है और मंगल के नक्षत्र में कार्य में रुकावट तो उत्पन्न होगी, अनावश्यक परिश्रम भागदौड़ बढ़ेगा और वो लाभ नहीं मिलेगा जो मिलना चाहिए। मानसिक और शारीरिक तनाव है, यात्रा में धन व्यय है, अपने क्रोध और अहंकार में नियंत्रण नहीं लग किया तो पारिवारिक सदस्यों के साथ टकराव भी और माता का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। डरा नहीं रहा हूं, इन चीजों पर पहले से ध्यान देना। विद्यार्थियों के लिए आज रात्रि भ्रमण करना, गलत संगत में बैठना नुकसान दे सकता है। क्या करें? अपनी मन में स्थिरता बना कर रखें। क्या ना करें? राजनीतिक जो तोड़ में नहीं पड़े। शुभ अंक चार, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत देने कुंभ राशि वालों श्रद्धानुसार देसी चने किसी गरीब निधन जरूरत व्यक्ति को व्यक्ति को दान में देंगे तो बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, तीसरे भाव में चंद्रमा, तीसरे भाव में चंद्रमा मंगल के नक्षत्र में है। सितारों की चाल अनुकूलता का संकेत दे रही है।
कार्य क्षेत्र में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, आर्थिक लाभ बढ़ेगा, मान सम्मान और लोकप्रियता बढ़ेगी, शुभ कार्य की योजना सफल होगी, दाम्पत्य जीवन सुखी और संपन्न होगा और लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। जिस तरह के घर योगायोग है, समय आपके पक्ष में है और आपको सफलता मिलेगी। विद्यार्थियों और युवाओं को शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे। प्राइमरी शिक्षा, हायर सेकेंडरी शिक्षा, उच्च शिक्षा, हर क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे और युवाओं को नौकरी के क्षेत्र में मनोनुकूल स्थानांतरण और प्रमोशन की संभावना है। क्या करें? भाई बंधुओं की मदद करें, भाई बंधुओं के साथ बैठे, भाई बंधुओं की सुने। क्या ना करें? अहंकार को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत रहा है। मीन राशि वालों, आज श्रद्धानुसार चने की दाल किसी सुहागन स्त्री को देंगे तो आपके सारे कष्ट, आपकी सारी परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन कि दबाव नहीं है, प्रेशर नहीं, विवाद नहीं, तर्क नहीं, मानो और मानो न मानो ये आपकी मर्जी है। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका रहेगा, हमेशा मैंने यही कहा है। अब मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा जो आप वीडियो पर कमेंट करते हैं। सार्वभौमिक सवाल है। बहुत से लोग जब एक तरह का सवाल करते हैं उनका जवाब मैं इस प्रोग्राम में देता हूं। बहुत से लोगों ने कहा सब कार्यों में, कामकाज में, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में अनावश्यक विघ्न और बाधाएं आ रही है, उसका निवारण कैसे हो? मित्रों और साथियों, यदि आपके कार्य में विघ्न बाधाएं आ रही हो तो हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत गीले कपड़े में ब्रह्म मुहूर्त में घर के बाहर मुख्य द्वार के ठीक दाहिने दाहिने तरफ में जल में थोड़ा सा कच्चा दूध डालिए और दाहिनी तरफ में उसको गिरा दीजिए। तत्पश्चात सरसों के तेल का चौमुखा दीपक घर के मुख्य द्वार पे करिएगा ब्रह्म मुहूर्त में, ध्यान रखिए। ये करके देखिएगा, विघ्न और बाधाओं से छुटकारा मिल जाएगा। नमन। और बात करते हैं आज के नुस्खों की। कुछ लोगों ने कहा साहब भूख नहीं लगती है, हरड़, गुड़ और सेंधा नमक बराबर मात्रा में ले लीजिए और इसका सेवन करिए, भूख लगने लगेगी और भोजन आसानी से पचेगा। ये अद्भुत नुस्खा है। नमूना है। मित्रों और साथियों, कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं, और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।